Mobile के Data को बचाने के लिए तरह तरह के उपाय करते रहते हैं, लेकिन आज मैं चार ऐसे तरीके के बारे में बताऊंगा जो आप लोगों को पता नहीं होगा। तो नमस्कार दोस्तों, मैं surendra kumar chouhan आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं हमारे youtube channel skc technical पे। दोस्तों video स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल करके प्रेस कर लीजिएगा, ताकि मैं जब भी नया video डालूं सबसे पहले जो है आप लोगों को अपडेट मिल जाए। दोस्तों ले चलूंगा सीधा Mobile स्क्रीन पे, वहां पर आपको प्रैक्टिकली बताऊंगा कि किस प्रकार से आपको जो है setting करना है और क्या-क्या setting करना है। जो आपके जो Data जो है सुबह मान लो के बाद आपके Data एक जीबी है, मान लो के बाद एक जीबी Data है और जो शाम को देखते हो तो उसमें कुछ नहीं बचा है। लेकिन दोस्तों इस setting को कर लेने के बाद दोस्तों अगर सुबह एक जीबी Data है तो शाम को पाँच सौ एम बी बचेगा ही बचेगा। तो क्या क्या setting है पूरी प्रोसेस जो है आपको Mobile स्क्रीन पे लेके बताने वाला हूँ।
तो लीजिए दोस्तों पहुंच गए हमारे Mobile के स्क्रीन पे। Mobile के स्क्रीन पे आने के बाद दोस्तों सिंपल से आपको करना है क्या है, यहाँ पर आपको मिल जाएगा setting का ऑप्शन। मेरा setting का ऑप्शन यहाँ पर दिख रहा है। Setting के ऑप्शन पे हमें जो है क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों इस प्रकार से इंटरफेस खुल के जाएगा, बहुत सारे setting यहाँ पर दिखाई देंगे। तो यहाँ पर आपको setting क्या करना है ये सब बताने वाले हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पर आपको एक setting करना है, यहाँ पर एक आप ऑप्शन ढूंढना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन ढूंढना है एडिशनल setting. एडिशनल setting पे आपको कर देना है क्लिक। जैसे ही क्लिक कर देंगे दोस्तों इस प्रकार से इंटरफेस खुल के आ जाएगा। यहाँ पर आपको मिल जाएगा बैकअप, बैकअप एंड रीसेट, यहाँ पर आपको कर देना है क्लिक। जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों इस प्रकार से इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा आपको बैकअप माय Data, ठीक है, बैकअप माय Data. यहाँ पर आपका जो Data है वो अपने आप जो है बैकअप होता रहता है, इसी तरह से आपका Data जो है ख़त्म हो जाता है। तो इसको कर देना है आपको बंद, ठीक है। इसको बंद करने के लिए दोस्तों फिर से ओके पर हम करते हैं क्लिक। इसके बाद ये हो गया बंद। बंद होने के बाद दोस्तों ये होता ये है, इसका फ़ायदा ये है कि जो आपके जो है फाइल बनते हैं, ठीक है, जैसे कि कोई आपने कहीं गए, ठीक है, कहीं गए और कहीं पर video शूट किए, इमेज, इमेज शूट किए, तो वो जो है अपने आप जो है बैकअप होता रहता है। इसको बंद कर देने से वो बैकअप नहीं होगा, लेकिन जब आप उसको बैकअप करना चाहते हैं तो मैनुअली उसको बैकअप कर सकते हैं। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों सेकंड नंबर की। सेकंड नंबर में आपको करना क्या है, यहाँ setting पे आपको मिल जाएगा एक ऑप्शन, ठीक है, यहाँ पर आपको डेवलपर ऑप्शन मिल जाएगा। अगर डेवलपर ऑप्शन आपको यहाँ पर नहीं मिलता है तो आपको करना क्या है, देखिए दोस्तों आपको जाना होगा अबाउट फ़ोन में। अबाउट फ़ोन में जाने के बाद वहां पर मिल जाएगा बिल्ड नंबर। बिल्ड नंबर पे आपको सात बार क्लिक कर देना है। जैसे सात बार क्लिक करोगे दोस्तों यहाँ पर आपको मिल जाएगा डेवलपर ऑप्शन, ठीक है। डेवलपर ऑप्शन पे आपको यहाँ डेवलपर ऑप्शन यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक कर देंगे दोस्तों यहाँ पर आप हमें जो ये फ़ोन है ओप्पो का है, इसलिए इसमें क्या मांग रहा है, कैप्चा मांग रहा है। तो कैप्चा हम फटाफट से फ्लिप कर देते हैं, कैप्चा हम फ्लिप कर देते हैं। उसके बाद जो है ये जो है ओपन हो जाएगा। यहाँ पर यूज़ पे क्लिक करते हैं। यहाँ पर देखिए दोस्तों हमारा डेवलपर ऑप्शन जो है खुल गया और जो है यहाँ पर डेवलपर ऑप्शन हमारा बंद है। इसको स्टार्ट करते हैं, यहाँ से ऑन कर देते हैं। ऑन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर एक सेटिंग आपको करना है। क्या सेटिंग करना है, देखिए दोस्तों यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिल जाएगा। यहाँ पर आपको बताते हैं, नीचे नीचे स्क्रॉल करते हुए आओगे तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग कर लेना है। सेटिंग क्या करना है वो जो है हमें ढूंढ लेना है। पहले तो ढूंढना कैसा है ये बताते हैं इसके बारे में। देखिए दोस्तों हम स्क्रॉल करते हुए नीचे आ गए लेकिन हमें सेटिंग नहीं मिला, तो अब फिर से ऊपर चले जाते हैं। तो यहाँ पर आपको ढूंढना है, क्या ढूंढना है आपको बता ही देते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पर हम ढूंढ रहे हैं, उसको मिल जाने के बाद आपको बता देंगे। यहाँ पर हम ढूंढ लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको, मिलेगा यहाँ पर देख लेते हैं। फिलहाल तो अभी नहीं मिल रहा है, लेकिन जल्दी जल्दी नहीं मिल रहा है, आप धीरे से कीजिए आपको मिल जाएगा। सेटिंग क्या है, यहाँ पर करना क्या है, देखिए दोस्तों आपको बता रहे हैं, ठीक है। सेटिंग आपको बता रहे हैं। फिलहाल यहाँ पर जो है आपको यहाँ पर मिल जाएगा आपको दोस्तों बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट, ठीक है। यहाँ पर आपको मिल जाएगा बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट। यहाँ पर आपको कर देना है क्लिक। जैसे क्लिक कर दूंगे दोस्तों बहुत सारे ऑप्शन आपको दिखाई देंगे। तो आपको सिंपल से क्या करना है, यहाँ पर नो बैकग्राउंड प्रोसेस पर आपको कर देना है क्लिक। इसमें क्या होगा दोस्तों, अब इसके बारे में भी बता देते हैं। जैसे कि दोस्तों आपके जो बैकग्राउंड में जो भी एप्लीकेशन हो गया या वेबसाइट खोले या जो भी खोले हो आप, वो जो है अपने आप जो है चलता रहता है, चलता रहता है तो नेट यूज़ होगा ही, तो इसी कारण से जो है आपका Data खर्च हो जाता है। इसको आपको यहाँ से नो बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट पे कर देना है और जो है आपको बैक हो जाना है। अब सेकंड नंबर की बात की जाए तो सेकंड नंबर पे आपको करना है क्या है। देखिए दोस्तों अगर आपके फ़ोन में प्ले स्टोर है, ठीक है, प्ले स्टोर है तो प्ले स्टोर में क्या होता है कि अपने आप जो है बहुत सारे एप्लीकेशन अपडेट हो जाते हैं। इसी कारण से जो है अपडेट होते हैं। अब जब अपडेट होते हैं दोस्तों तो होता ये है कि अब जो हमारा जो Data रहता है, एक जी बी रहता है, डेढ़ जी बी रहता है, दो जी बी रहता है, जितना भी रहता है वो जो है ख़त्म हो जाता है अपने आप। जो है जो है अपने आप मतलब कोई भी एप्लीकेशन अपने आप अपडेट होता है तो वो क्या होता है कि अपने आप अपडेट होता है तो वो जो है Data तो ख़त्म करेगा ही। तो आपको प्ले स्टोर पे जाना है। प्ले स्टोर पे जाने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर दिख जाएगा थ्री डॉट, थ्री डॉट पे आपको क्लिक करना है। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको मिल जाएगा setting. Setting पे आपको कर देना है क्लिक। Setting पे जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा ऑटो अपडेट ऐप्स, यहाँ पर आपको कर देना है क्लिक। जैसे ही क्लिक करोगे दोस्तों यहाँ पर आपको करना क्या है, देखिए दोस्तों अगर आप वाईफाई से कनेक्ट करते हो तो वाईफाई करने जो है Data खत्म होगा। अगर आप Mobile से करते हो तो ऊपर में रहेगा, यहाँ पर रहेगा, तो यहाँ से आपको कर देना है, यहाँ डू नॉट अपडेट ऐप्स पे आपको कर देना है क्लिक और यहाँ पर डन कर देना है। ऐसा करने से क्या होगा कि आपका जो एप्लीकेशन अपने आप अपडेट नहीं होगा, ठीक है। और सेकंड नंबर की बात की जाए दोस्तों यहाँ पर भी आपको एक setting कर लेना है। ठीक है दोस्तों यहाँ पर जो ऑटो पे वीडियो लिखा है यहाँ पर आपको कर देना है क्लिक और यहाँ पर आपको जैसे कि दोस्तों यहाँ पर कर देना है डू नॉट प्ले video, यहाँ पर आपको कर देना है क्लिक नीचे में और डन कर लेना है। ये setting हो जाने के बाद दोस्तों आपको एक setting और करना है। setting क्या करना है, देखिए दोस्तों यहाँ पर हम बैक कर लेते हैं फिलहाल के लिए। बैक करने के बाद दोस्तों क्या करेंगे, अब जाएंगे हमारे setting पे। setting पे आने के बाद दोस्तों यहाँ setting पे क्लिक कर देते हैं। setting पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा। ऑप्शन ये मिलेगा कि यहाँ पर देखते हैं क्या ऑप्शन है, आपको बताते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम ढूंढ लेते हैं वो ऑप्शन को। यहाँ पर आपको मिल जाएगा एक ऑप्शन, देखिए आपको यहाँ पर आप ऐप ऐप मैनेजमेंट, अगर आपके mobile पे ऐप का नाम से है या तो और कुछ नाम से होगा, लेकिन मेरे नाम मेरे जो फ़ोन है ओप्पो का है, ठीक है, ओप्पो का फ़ोन है तो यहाँ पर ऐप मैनेजमेंट का ऑप्शन मिला है मेरे को। तो यहाँ पर हम कर देते हैं क्लिक। जैसे ही क्लिक करते हैं दोस्तों बहुत सारे एप्लीकेशन हमारे पास आ जाएंगे। जो रनिंग में चल रहा है वो रनिंग में चल रहा है फिलहाल, ठीक है, जो रनिंग में चल रहा है वो जो है अपने आप Data खा रहा है, ठीक है। लेकिन हमें करना क्या है, यहाँ पर एक आप मैं अभी जो है आपको बताने के लिए बता रहा हूँ, ठीक है। फिलहाल के लिए यहाँ पर ऑल एप्लीकेशन पे जाना है। ऑल एप्लीकेशन पे जाने के बाद यहाँ पर ऑल कर दिए। ऑल करने के बाद यहाँ पर एक एप्लीकेशन ढूंढना होगा। ढूंढना क्या होगा, देखिए देखिए दोस्तों यहाँ पर एक एप्लीकेशन आपको ढूंढना है। क्या एप्लीकेशन है, जैसे कि मेरा ओप्पो का फ़ोन है, ओप्पो का फ़ोन है तो मैं यहाँ पर एक एप्लीकेशन ढूंढ लेता हूँ, बता देता हूँ आपको, ढूंढ के बता देता हूँ। यहाँ पर फटाफट से मैं ढूंढने की कोशिश करता हूँ, फटाफट स्क्रॉल करते हुए नीचे जाता हूँ और आपको बताता हूँ। यहाँ पर मैं ढूंढता हूँ ढूंढता हूँ ढूंढता हूँ, लेकिन मेरे को यहाँ पर मिल नहीं रहा है, लेकिन मिल जाएगा। यहाँ पर मेरे को मिल गया ओप्पो ऐप स्टोर, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं ओप्पो ऐप स्टोर, यहाँ पर आपको कर देना है क्लिक। क्लिक करने के बाद दोस्तों इसको करना है क्या है, देखिए दोस्तों ये जो एप्लीकेशन है, ठीक है, इसको जो है आपको किस, ये जो एप्लीकेशन एक होता है कि जो है दोस्तों अपने ओप्पो का ये जो ऐप स्टोर है, ठीक है, अगर आपके सैमसंग का है, रेडमी का है, जो भी फ़ोन है, तो आपको इसको कर देना है डिसेबल और इसको कोई भी परमिशन नहीं देना है। अगर परमिशन देते हो तो यहाँ से क्या होता है कि वो जो है अपने आप एप्लीकेशन अपने जो सिस्टम सिस्टम है वो जो है अपने आप अपडेट करता रहता है और उससे जो है भी Data बहुत ज़्यादा ख़त्म हो जाता है। और सेकंड नंबर की बात की जाए दोस्तों, सेकंड नंबर पे देखिए दोस्तों, अब अब बात करते हैं जैसे कि आपको mobile का data को बचाना है, data को बचाना है तो करना क्या है। Data को बचाने के लिए दोस्तों आपको एक setting करना होता है। जैसे कि आप youtube पे video देख रहे हो तो youtube पे setting करने के लिए बारे youtube की setting के बारे में मैंने बताया ऑलरेडी, बहुत सारे video data बचाने के बारे में बता दिया हूँ। फिलहाल जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा या आई बटन पे एक video, video मिल जाएगा, वहाँ से उस video को देख के आप अपने mobile के data को आसानी से बचा सकते हैं।
तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये छोटी सी video आप लोगों को पसंद आएगा। पसंद आएगा तो video को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। अगर मन में अभी भी कोई सवाल हो तो नीचे कमेंट करके जरूर बता देना। मिलते हैं एक नेक्स्ट video में एक नए टॉपिक के साथ, एक नए video के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।